दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो को पंजाब नाशनल बैंक और ITC लिमिटेड के साथ में टोटल में 12 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिनोंने यहाँ पे स्टॉक बोनस, स्टॉक स्प्लिट एंड डिविडेंड अनौंस कर दिया है मैं हूँ आरुश आप लोग देख रहे हैं फेनो मीडिया बाया आरुश आईए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आईए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की तो कंपनी का नाम है क्यूपिड लिमिटेड क्यूपिड का जो शेयर प्राइज है 2100 रुपीज के उपर में ट्रेड हो रहा है इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस एंड स्टॉक स्प्लिट दोनों ही चीज़े साथ में अनाॉंस कर दी है बोनस अनाॉंस किया गया है 1 is to 1 के रेशियो से जिसका मदलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज़ बोनस मिलेगा तो अगर आप इन दोनों रेशियो सको साथ में कंबाइंड कर देते हैं तो बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मरजी शेयर हो आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 20 शेयर के अंदर में कंवर्ट हो जाएगा इस स्टॉक बोनस और स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फाइनली कंपनी ने अनौंस कर दी है जो की 4th आफ एपरिल की रहने वली है अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है विसको ट्रेड एसोसियेट्स लिमिटेड विसको ट्रेड एसो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो 29th आफ मार्च की रहने वली है अगले शेयर की बात करें तो सेम कंपनी है यानि की विसको ट्रेड एसोसियेट्स विसको ट्रेड एसोसियेट्स का जो शेयर प्राइज है बताई दिया है 234 रुपीज के उपर में चल रहा है इस कंप कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 5-5 शेयर्स के अंदर में कंवर्ट हो जाएगा एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलाल अपकमिंग में है जैसे ही कंपनी स्प्लिट को देन यहाँ पे डिविडेंट अराउंस कर दिया है 2.50 रुपीस का आप लोगों को आपके हर एक शेयर के उपर में 0.5 रुपे यानि की 2 रुपे 50 पैसे का डिविडेंट दिया जाएगा इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो 28th of March की रहने वली है अगले श TVS Holdings Limited TVS Holdings का जो शेयर प्राइज है 8,105 रुपीस के उपर में चल रहा है और इस कम्पनी ने यहाँ पे डिविडेंट अनौंस कर दिया है 94 रुपीस का आप लोगों को आपके हर एक शेयर के उपर में 94 रुपीस का डिविडेंट दिया जाएगा इसको देने की जो एक्स और रिकॉर्ड डेट है वो 2nd of April की रहने वली है अगले शेयर की बात करें तो कम्पनी का नाम है DCM Shriram Industries DCM Shriram Industries का जो शेयर प्राइज है 894 रुपीस के उपर में ट्रेड हो रहा है और इस कम्पनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग और्गनाईज कर दिया 28th of March को और इस बो इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंट दिया है उसके अकॉर्डिंग लिए एक अच्छा डिविडेंट अरौंस कर देती है तो डिफिनेटली इस शेयर के अंदर में हम लोगों को एक काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है तो जरूर से DCM Shriram Industries के शेयर को आपक System International का जो शेयर प्राइज है 440 रूपीज के अपर में चल रहा है और इस कमपनी ने यहाँ पर डिविडेंट अनौंस कर दिया है इस 6 रूपीज का आप लोगों को आपके हर एक शेयर के अपर में 6 रूपे का डिविडेंट दिया जाएगा इसको देने की जो एक्स डेट औ पर में ट्रेड हो रहा है और इस कमपनी ने यहाँ पर डिविडेंट अनौंस करके रखा है 117 रूपीज का आप लोगों को आपके हर एक शेयर के अपर में 117 रूपे का डिविडेंट दिया जाएगा इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलाल अभी अपकमिंग में है जैसी अनौसमेंट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूँगा अगले शेयर की बात करें तो कमपनी का नाम है बेलेकसी फार्मसूटेकल्स लिमिटेड बेलेकसी फार्मा का जो शेयर प्राइज है 475 रूपीज के उपर में चल रहा है एंड इस अगले शेयर की बात करें तो कमपनी का नाम है निधी ग्रेनाइट्स लिमिटेड निधी ग्रेनाइट्स का जो शेयर प्राइज है 193 रूपीज के उपर में चल रहा है एंड इस कमपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है 1-1 के रेशियो से जिसका मदलब य अगर आपके पास में इस कमपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर है जब बोनस मिलेगा टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर के अंदर में कनवर्ट हो जाएगा इन शॉर्ट आप लोग ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कमपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर हो वो सभी के सभी यहाँ पे डबाल हो जाएंगे एंड इस बोनस को भी देने की एकस डेट रिकॉर्ड डेट फिलाल अभी अपकमिंग में है तो आप लोग चानल को सब्सक्राइब कर लीजेगा जैसे ही एकस डेट और रिकॉर्ड डेट आएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूँगा अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है पंजाब नाशनल बैंक, PNB बैंक का जो शेयर प्राइज है 122 रुपीज के उपर में ट्रेड हो रहा है और PNB बैंक की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है बेसिकली दे हिंदू बिजनस लाइन्स करके काफी जाना माना बिजनस आनलिस्ट है और दे हिंदू बिजनस लाइन्स की जो टीम है इसके अंदर काफी जादा जाने माने रिसर्च आनलिस्ट और काफी जाने माने टेकनिकल आनलिस्ट मौजूद है अब दे हिंदू बिजनस लाइन्स ने जो है पंजाब नाशनल बैंक के शेर के उपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रेकमेंडेशन शेर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 140 रुपीज का दिया है तो लगबग 122 रुपे से लेकर के 140 रुपे तक की एक जो रैली है वो दे हिंदू बिजनस लाइन्स एक्सपेक्ट करके चल रहा है पंजाब नाशनल बैंक के शेर के अंदर में देखिए पास्ट में भी लास्ट कुछ हफतों में भी अगर आप देखें PNB बैंक का जो शेर है काफी ज़ाद अच्छे रिटरंस अपने इन्वेस्टर्स को दे चुका है एक काफी अच्छे बुलिश मोमेंटम के अंदर में मूव हो रहा है अभी लास्ट दो-चार दिनों से जो है बैंकिंग इंडेक्स के उपर में हमें रिकावरी भी देखने को मिल रही है कहीं ना कहीं ये जो 140 रुपे का टार्गेट है आपको आने वाले कुछ दिनों में का नाम है ITC Limited, ITC का जो शेर प्राइज है 428 रुपीस के उपर में चल रहा है अब ITC Limited की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है बेसिकली यहाँ पे ET Now करके काफी जाना माना बिजनस एनलिस्ट है और यहाँ पे जो टार्गेट प्राइस दिया गया है 435 रुपीस का दिया है तो लगबग 428 रुपे से लेकर के 435 रुपे तक की एक जो छोटी रैली है वो यहाँ पे ET Now expect करके चल रहा है ITC Limited के शेर के अंदर में अब यह जो टार्गेट है 435 रुपीस का इंट्राडे के हिसाब से दिया गया है जो की काफी आए possibilities यही बनेंगी अगला trading session Tuesday का दिन या फिर Wednesday के दिन दो दिनों के अंदर अंदर यह टार्गेट आपको एचीव होता हुआ देखने को मिल सकता है तो अगर आप लोग चाहें ITC Limited के शेर को आपके watch list के अंदर में आड कर सकते हैं देखिए यह जो 435 रुपीस का टार्गेट है टार्गेट तो काफी छोटा है और काफी easily achieve भी हो सकता है अगर all over markets का जो sentiment है वो यहाँ पे positive में रहता है तो जरूर से आप लोग अगर चाहते हैं तो ITC Limited के शेर को आपके watch list के अंदर में आड कर सकते हैं बाकी ITC Limited और PNB Bank के अलावा आपको जिस भी company के शेर को purchase करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके announcement का benefit मिल पाए तो आपको उस stock को उसकी X date से पहले पहले purchase कर लेना होगा बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही यही 12 stocks थे जिनोंने आप इस stock bonus, stock split and dividend announce किया था अब अगर आप कोई वीडियो ची लगी हो वीडियो को जरूर से like कर दीचेगा प्लीज इस चैनल को भी जरूर से subscribe कर दीचेगा because फिनों मीडिया के अंदर आपको ऐसे ही stock market से related content देखने को मिलता रहेगा चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर till then bye